सुशान्त की आत्मा से फिर हुई बात आत्मा ने बताई चौकाने वाली बात सुशान्त ने बताई मौत की सच्चाई स्टीव हफ ने किया दावा आत्मा से बात का वीडियो की अजारी क्या है इस वीडियो की सच्चाई बॉलिवुड एक्टर सुर्षांद सिंग राजपूत के निधन को एक महीने से जादा का समय हो चुका है लेकिन उनके फैंस लगतार उन्हें याद कर रहे हैं और सोशल मेडिया पर CBI जांच की मांग कर रहे हैं क्योंकि उनके फैंस को लगता है कि सुर्षांद की मौत की कोई वज़ा है सुर्षांद की मौत आत्महत्या नहीं बलकी मंडर है और फैंस के इसी डिमांड को लगतार देखते हुए पैरानॉर्मल एकस्पर्ट ने सुशान्त की आत्मा से बात करने का दावा किया है जी हाँ इससे पहले दो बार स्टीव हफ ने सुशान्त की आत्मा से बात की है जिसमें सुशान्त ने कई बाते बताए सुशान्त ने स्टीव हफ को बताया कि वो एंजल बन चुके हैं और स्वर्ग में हैं वो बहुत खुश है ऐसी धेर सारी बातों का दावा स्टीव हफ ने किया इसके लिए स्टीव हफ ने अपने यूट्यूब चैनल से वीडियो भी जारी किया जो देखते ही देखते वारल हो गया और आज एक बार फिर स्टीव ने सुर्शांद की आत्मा से बात करने का तीसरा वीडियो जारी किया है जिसमें स्टीव हफ अपने साथ ही डेवी के साथ बैठे है और सुर्शांद की आत्मा से बात करने की कोशिस कर रहे हैं स्टीव के पास एक मशीन रखी है जिसमें कुछ आवाजे आ रही हैं स्टीव हफ सुर्शांद की आत्मा से बात करने का दावा हुई है महज यह आत्महत्या नहीं आवाज आती है गर्द इस्टीव फिर पूछते हैं कि क्या कोई साथ था जिस पर कोई सपस्ट प्रतिक्रिया नहीं आती है लेकिन आवाज आती है चार लोग इस्टीव सुशान की आत्मा से कहते हैं अपने फैंस को एक संदेश देने के र मैं मर Kendra हूए मैं बहुत सन्रख्शित हूँ हुँ उनके fans को लग राया है कि सुरुषान की आत्मा दोश्यों के बारे में बात कर रही है video के अंत में स्टीव हफ से सुरुषान की आत्मा कहती है कि उनकी मां उनके साथ है और उनके पास पंक है खैर इस वीडियो की सच्चाई क्या है फिलहाल इसकी कोई पुखता जानकारी नहीं लेकिन सुर्शान्त के फैंस इस वीडियो पर विश्वास कर रहे हैं और लगातार सुर्शान्त की आत्मा से उनकी मौत की सच्चाई पूछने को बोल र या पंजाब के स्ट्री ग्रुप के साथ जुड़े रहें